प्रवाकरेटिव चैनल की और एक फ्रेस अपिसोड में मैं हूँ आपके साथ प्रवाकरेटिव चैनल दोस्तो एक सेगेंट दोस्तो आज इस वीडियो में थोड़ा सा कुछ अलग करते हैं मोटवलाग या बाइकलियरिट वीडियो तो छलता रहेगा थोड़ा सा नया कुछ ट्राइ करते हैं दोस्तो आज मैं चाहता हूँ इस वीडियो में अनबौक्स करना कुछ तो आशाकरतो हो आपको पसंद screenshot करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ ये कोई paid वीडियो नहीं है ये product मुझे personally अच्छा लगा इसलिए मैंने इसको purchase किया खुद की मनी से आशाकर तो आपको भी पसंद आएगा तो चलिए देख लेते हैं दोस्तो ये रहा वो product मीवी का octave bluetooth speaker तो देखिए दोस्तो इसका specifications मैं आपको पहले बता देता हूँ अभी हम इसका specifications देख लेते है 360 HD studio sound 10 hour playback super solid base splash proof जी हाँ दोस्तो splash proof है ये पूरी तरीके से waterproof नहीं है and portable छोटा compact होने के कारएं इसको आप कही भी carry कर सकते हो और इसका price याप पर लिखा हुआ है देख सकते हो पूर 999 अगर आप इसको Amazon से purchase करते हैं तो इसका link आपको description box पो मिल जाएगा Amazon पर ये आपको 3000 मिल जाएगा इसके साथ आपको 1 year warranty भी मिलता है चाहे तो वीडियो को pause करके देख सकते हो तो चलिए इसका unbox करते है पूर्ट को मैंने लगबग 4 दिनों से टेस्ट किया and जब मैं ride में निकलता हूँ छोटा मोटा ride करता हूँ तो मेरा bag में ये रहता है and कई अगर मैं रुपता हूँ या mood off होता है या friends हम एक साथ होते हैं तो इसको मैं बजाता हूँ बहुत ही fun होता है तो अगर आपको ये product personally पसंद आता है तो आप भी purchase कर सकते है purchase link आपको description box में मिल जाएगा तो चलिए दोस्तों इस product की unbox करते है ये हुआ box open इसको रखते हैं side में तो यहापर आप देख सकते हो box में मिलता है जो main unit Bluetooth speaker तो इसको हम side में निकालते है इसको रखते इधर and box के अंदर आप यहापर देख सकते हो यहापर एक aux cable मिलता है इसके साथ and एक USB charging cable इसके अंदर एक manual जो हमारा कोई काम का नहीं है तो यह इधा box content तो अभी हम इस speaker की उपर गौर करते हैं यह रहा on off button, volume up, down and play pause button जब Bluetooth connection होगा तब यहापर blue light blink करता है यहापर पीछे के side देख सकते हो यह वाला port को open करने के बाद आप यहापर charge कर सकते हो यहापर एक reset pin भी है यहापर एक red LED है जो charging के time blink करता है and यह रहा aux port यहापर आप aux cable insert कर सकते हैं and पीछे side आप यहापर देख सकते हो charging input 5 volt 1 amp and battery capacity जो है 2600 mH यह वाला जो portion है वो base की तहत vivate होता है यह वाला button को अगर आप 3 second के लिए press करते हैं तो यह on हो जाता है यह देखिए यह देखिए यहापर जो blue blinking है वो start हो गया तो अभी आप mobile के साथ pair कर सकते हैं ठीक है अगर आपको off करना है तो फीट से आप इसको 3 second के लिए hold करके रखिए यह देखिए यह off हो गया और इसका sound भी आपको सुनाते है यह देखिए यह देखिए यह देखिए यह देखिए यह देख से अबनस्याव यह देखिए यह देखिए झाल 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 कि आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक की जेगां सब्सक्राइब करना भूलना तो फिर मिल थे अगली दन अगली सपर में तिल दन बाई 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 टेक एर करנा तो बाई बाई बाईय डिर कि य्टित की बाईयों की जेगा डिर्ण अगली प्र खकाई की जेंग प। आसन आपको एक साफ़ लाई इन तो जेगा प्रふふ ए allा बाईवत बाई़ité झाल